हेलो एवरीवन, मैं हूं मेघा और स्वागत है आपका मेरे किचन में।
होली में गुजिया हर घर में बनती है और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Sooji Mawa Gujiya की recipe. एकदम खस्ता बनेगी और बिल्कुल भी सूखी सूखी नहीं बनेगी और जब तेल में आप इनको फ्राई करेंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं फटेंगी।
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले हम डो रेडी करेंगे। आधा किलो Maida लेंगे और इसमें हम आधा कप यानी 125 ग्राम देसी घी डालेंगे। घी जमा हुआ नहीं होना चाहिए और ना ही ये पिघला हुआ होना चाहिए, बस हल्का सा लिक्विड होना चाहिए। अब घी को Maida में अच्छे से मिलाना है। इसको बिल्कुल अच्छे से मिला लें। जितना अच्छा हम इसमें मोयन डालेंगे उतने ही अच्छे हमारी गुजिया बनेगी। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट स्टेप है, आप जब भी इसमें मोयन डालें इसको अच्छे से मिला लें और मिलाने के बाद हम इस तरीके से मुट्ठी में लेके देखेंगे, अगर ये बिल्कुल बंध रहा है तो मोयन बिल्कुल परफेक्ट है। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका डो रेडी करेंगे। ध्यान रखें कि हमें पानी एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। तो तकरीबन हम इसमें 3/4 कप के करीब पानी डालेंगे। यहाँ पर आप ये ध्यान रखें कि हम जो डो रेडी करेंगे वो सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, थोड़ा हार्ड ही होना चाहिए। और डो रेडी करने के बाद अब आप ये देख सकते हैं कि बिल्कुल भी इवन नहीं लग रहा है। तो अब हम इसको 20 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। उसके बाद आप खुद ही देखेंगे कि आटे में फ़र्क आ जाएगा। और अब हम स्टफिंग रेडी करेंगे। कढ़ाई में हम 2 टेबलस्पून देसी घी डालेंगे। घी जब मेल्ट हो जाएगा तब हम इसमें बादाम डालेंगे, काजू डाल दें और पिस्ता डाल दें। तीनों ही मैंने 2-2 टेबलस्पून के करीब लिए हैं। इनको हम साबुत ही डालेंगे, काट के नहीं डालेंगे क्योंकि इनका चूरा जो है पूरे घी को ख़राब कर देता है। इनको बस हम थोड़ी देर के लिए भूनेंगे और जैसे ही इनका कलर थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा हम इनको कढ़ाई में से निकाल लेंगे। ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा हमें इनको नहीं भूनना है। और अब हम कढ़ाई में आधा कप Desiccated coconut यानी नारियल का बूरा डालेंगे और नारियल का बूरा डाल के हम लो फ्लेम पे इसको हल्का सा भूनेंगे। ध्यान रखें कि जैसे ही ये गर्म होने लगता है ये ब्राउन होना स्टार्ट हो जाता है। तो इसको बिल्कुल लगातार चलाते हुए हल्का सा ब्राउन होने तक हम इसको भून लेंगे। यहाँ पे आप ये ध्यान रखें कि ये जलना नहीं चाहिए। जैसे ही हल्का सा ब्राउन होना स्टार्ट हो जाएगा हम फटाफट इसको फ्लेम ऑफ करके एक बर्तन में निकाल लेंगे।
और अब हम कढ़ाई को साफ़ कर लेंगे और बिना घी डाले आधा कप सूजी डालेंगे। सूजी को भी हम लो फ्लेम पे हल्का सा ब्राउन होने तक भून लेंगे। सूजी मैंने यहाँ पे मोटी वाली ली है और सूजी को भी हम बिल्कुल लाइट ब्राउन होने तक भून लेंगे। जैसे ही इसका कलर चेंज होने लग जाएगा, हल्की सी ब्राउन होने लग जाएगी, हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको भी अब हम एक बोल में निकाल लेंगे। और अब हम कढ़ाई में 500 ग्राम खोया यानी मावा डालेंगे और इसको हम लो फ्लेम पे भूनेंगे। ध्यान रखें कि आपको बिल्कुल भी हाई फ्लेम पे इसको नहीं भूनना है। इसको बस हम हल्का सा भूनेंगे। जैसे ही ये हल्का सा भून जाएगा, इसमें हम किशमिश डाल देंगे और इलायची पाउडर भी डाल देंगे और बस हम इनको अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद अब आप ये देख सकते हैं कि खोया पिघलने लग गया है और ये हल्का सा भुन गया है। और अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे। फ्लेम ऑफ करने के बाद इसमें हम ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करने के बाद मैंने कट कर लिया था, तो आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े पीसेस में इनको कट कर सकते हैं। और उसके बाद इसमें हम आधा कप चीनी डाल देंगे। चीनी को मैंने पीस लिया था, तो आप इसमें पीसी हुई चीनी ही डालें और अच्छे से हम मिला लेंगे। चीनी का पाउडर जैसे ही इसमें मिलने लग जाएगा, आप देखेंगे कि ये पिघलने लगा है। तो खोया अभी गर्म ही है, तो गर्म खोए के साथ ही ये चीनी भी अच्छे से मिक्स हो जाएगी। अब हम इसमें जो हमने भुनी हुई सूजी और नारियल का बूरा रखा था वो भी इसमें डाल देंगे। फ्लेम आप ऑन नहीं रखें, फ्लेम को ऑफ करके ही ये सारी चीज़ें मिलाएं। तो अब हम ये अच्छे से मिला लेंगे। और यहाँ पर इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जो आप इसमें स्टफिंग रेडी करेंगे ये एकदम सूखी सूखी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर ये बिल्कुल ड्राई होगी तो जब हम स्टफिंग करेंगे और उसके बाद जब हम फ्राई करेंगे तो गुजिया फटने लगेंगी। तो एकदम ये ध्यान रखें कि सूखी हुई नहीं होनी चाहिए। और अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। और अब आप ये देख सकते हैं कि जो हमने डो रेडी करा था अब ये एकदम इसका टेक्सचर चेंज हो गया है और ये एकदम इवन हो गया है। और अब हम हाथ से मसल के इसको हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे। उसके बाद अब हम इसकी ऐसे छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हम इनकी ऐसे इतनी छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे, बहुत छोटी भी नहीं बनाएं और गुजिया हमारी आसानी से बन जाए। छोटी छोटी बॉल्स बना के रख लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पे सारी लोइयाँ बना ली हैं और अब हम इनको बेलेंगे। तो इस तरीके से आप चकले में लें और बिना सूखा आटा लगाए अब हम इसको बेलेंगे। तो जितनी हम पूड़ी बेलते हैं उससे थोड़ी सी बड़ी हम इनको बेल लेंगे।
तो ये देखिए, इस तरीके से हम बेलेंगे और बेलते टाइम आप ये ध्यान रखें कि सूखा आटा बिल्कुल भी नहीं लगाना है। तो आप ये देख सकते हैं कि मैंने इतनी थिक इनको बेला है। और बेलने के बाद अब हम ये सांचा लेंगे। तो ये गुजिया का सांचा आपको आसानी से मिल जाएगा। उसके ऊपर हम ये बेली हुई रोटी रखेंगे और चारों ओर हम इसको ऐसे हल्का सा इसमें पानी लगा देंगे। ध्यान रखें कि पानी भी आपको बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, थोड़ा सा हम इसमें पानी लगा लेंगे। तो अब हम इसमें थोड़ी सी स्टफिंग भरेंगे। स्टफिंग आप ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा नहीं भरनी है, नहीं तो फ्राई करते टाइम ये फटने लगेंगी। उसके बाद अब हम इस सांचे को ऐसे बंद कर देंगे और बंद करके जो ये एक्स्ट्रा पोर्शन है उसको हम निकाल देंगे और अच्छे से हम इसको प्रेस कर देंगे। और उसके बाद अब हम ये सांचा खोलेंगे। तो अब आप ये देख सकते हैं कि हमारी जो ये गुजिया है एकदम परफेक्ट बनी है। तो आप ये देख सकते हैं कि ये कितनी परफेक्ट बनी है। इसी तरह हम बाकी की गुजिया भी रेडी कर देंगे। और अगर आपके पास सांचा नहीं है तो आप किस तरीके से बनाएं वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। बेलने के बाद हम चारों ओर ऐसे पानी लगा देंगे, स्टफिंग भर दें और उसको ऐसे बंद कर दें। और बंद करने के बाद इसको अच्छे से हम ऐसे प्रेस करके बंद कर देंगे कि जिससे ये स्टफिंग निकले नहीं। उसके बाद एक फोक की हेल्प से इस तरीके से आप प्रेस करके इसका डिज़ाइन बना सकते हैं। तो जो बिगनर्स हैं उनको नहीं बनाने आती है तो वो लोग इस तरीके से बना सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से हम ये डिज़ाइन बना सकते हैं। तो आप ये डिज़ाइन दोनों ओर भी बना सकते हैं या एक साइड भी बना सकते हैं। और गुजिया आप अपने हिसाब से छोटी या बड़ी बना सकते हैं। तो इस तरीके से भी आप बिना सांचे की हेल्प के भी बना सकते हैं। उसके बाद अब हम तेल गरम करेंगे। तेल आप ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है, बस हमें थोड़ा ही गरम करना है। और तेल गरम होने के बाद हम फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम गुजिया डाल देंगे। ध्यान रखें कि आपको एक साथ ही डालनी है और ध्यान रखें कि आपको एक साथ ही गुजिया डालनी है, थोड़ी-थोड़ी करके नहीं डालें। तो एक बारी में आप इतनी डालें कि वो कढ़ाई में अच्छे से फ्राई हो जाएं। और यहाँ पर आप ध्यान रखें कि आपको हाई फ्लेम पे गुजिया बिल्कुल भी फ्राई नहीं करनी है, इनको आप लो फ्लेम पे ही फ्राई करें। तो थोड़ी सी जब भी फ्राई हो जाएंगी तो इनको अलट पलट करके दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लें। तो ये देखिए, इस तरीके से हम इसको ऐसे अलट पलट करके ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। और अगर आपको कोई भी गुजिया लगे कि ये फट रही है तो आप उसको उसी वक्त तेल में से निकाल दें। तो जिस तरीके से मैंने आपको स्टफिंग बनाना बताया है उस तरीके से अगर आप स्टफिंग भरेंगे तो ये गुजिया बिल्कुल भी नहीं फटेंगी। एकदम अगर आप ड्राई स्टफिंग कर लेंगे तो गुजिया फटने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, तो इसीलिए आप बिल्कुल ड्राई स्टफिंग ना बनाएं। तो स्टफिंग बिल्कुल सूखी सूखी नहीं बने तो उसके लिए जब आप खोया को हल्का सा गर्म करेंगे तो उसको थोड़ा सा भून लें। थोड़ा सा भूनने से वो हल्का सा पिघल जाएगा। उसके बाद ही हम उसमें बाकी की चीज़ें डालेंगे। तो खोया जब हल्का सा पिघल जाएगा उसके बाद जब आप स्टफिंग बनाएंगे तो जो स्टफिंग है हमारी सूखी सूखी नहीं बनेगी। तो अब आप ये देख सकते हैं कि दोनों साइड से ही अच्छे से फ्राई हो गई हैं। बहुत ज़्यादा हमें डार्क ब्राउन इनको नहीं करना है। और अब ये अच्छे से फ्राई हो गई हैं, इनको अब हम तेल में से निकाल लेंगे। ध्यान रखें कि आपको बहुत सावधानी से इनको निकालना है। और फ्राई करते हुए आप इस बात का ध्यान रखें कि लो फ्लेम पे ही इनको फ्राई करेंगे। इसी तरह हम बाकी की जो गुजिया हैं उनको भी फ्राई कर लेंगे। और ये हमारी सारी गुजिया बनके तैयार है। ठंडी होने के बाद ये थोड़ी और क्रिस्पी हो जाएंगी। और जब ये बिल्कुल ठंडी हो जाए तब आप इनको किसी भी एयरटाइट डब्बे में स्टोर करके एक महीने तक एंजॉय कर सकते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि बिल्कुल परफेक्ट बनी है, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट बनी है। और जो ये स्टफिंग है ये आपको बहुत टेस्टी लगेगी। तो इस होली पे आप ये वाली गुजिया बना के ज़रूर देखें। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये बहुत पसंद आएगी। आप सबको मेरी तरफ से होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं।